हर कोई खूबसूरत दिखना चाहता है, जवां सा दिखना चाहता है। एज बढ़ने के साथ साथ स्किन संबंधी बहुत सी प्रॉब्लम्स होने लगती हैं। उसमें से जो एक मेन प्रॉब्लम है dark circle की, जो उम्र बढ़ने के साथ साथ तनाव के कारण, अनिद्रा के कारण बढ़ने लगते हैं। और जैसे जैसे आप उम्र के धीरे धीरे पड़ा एक बाय स्टेप बाय स्टेप बढ़ते जाते हैं, आपकी जो dark circle की प्रॉब्लम है वो भी बढ़ने लगती है। तो हमें कुछ ऐसे उपाय अपनाने चाहिए, क्योंकि हम मेकअप भी लगातार नहीं कर सकते। तो घरेलू कुछ उपाय ऐसे हैं जिससे आपके जो dark circles हैं वो दूर हो सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं आपकी दोस्त Dipika uttarakhand से। कैसे हैं आप सब? I hope अच्छे होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि किसी भी व्यक्ति का जो फर्स्ट इम्प्रेशन होता है, हम उसे देखते हैं, वो उसके फेस से पड़ता है। हर कोई चाहता है खूबसूरत दिखना, वो अच्छे से अच्छा दिखे, बेदाग त्वचा हो, उसे कोई प्रॉब्लम ना आए, ग्लोइंग स्किन हो, हमेशा वो अच्छा सा दिखे और रिंकल्स या फाइन लाइंस या आ, मतलब एज उसके चेहरे पे ना दिखे। हर कोई हमेशा जवां सा दिखना चाहता है और यंग दिखना चाहता है। आपकी खूबसूरती आपके चेहरे से शुरू होती है। लोगों की जो सबसे पहली नज़र है आपके फेस पर ही पड़ती है। चाहे आपका फेस कट कैसी हो, रंगत आकर्षक हो या ना हो, आप हमेशा चाहते हैं कि आपकी जो चेहरा है वो चमकदार रहे, आप खूबसूरत दिखे, उसमें अलग सा ही आकर्षक हो। इसके विपरीत अगर आप बेहद खूबसूरत है, आपकी त्वचा चमकदार है, लेकिन आंखों के नीचे अगर आपके ब्लैक सर्कल्स हैं या काले दाग आते हैं तो आपकी खूबसूरती में वे दाग के समान दिखाई देते हैं। आंखों के नीचे काले घेरे या dark circle थकान, अनिद्रा यानी नींद ढंग से पूरी ना होना, उम्र बढ़ने के साथ साथ बढ़ते जाते हैं। और जैसे जैसे आपकी एज बढ़ती जाती है, जो ये dark circles हैं ये भी अपने आप बड़े से दिखने लगते हैं। वैसे तो महिलाएं dark circles को छुपाने के लिए बहुत मेकअप करती हैं, लेकिन वो मेकअप वो कब तक कर सकती हैं, क्योंकि ज़्यादा मेकअप भी स्किन को ख़राब कर दे, कर देता है। तो हमें कुछ ऐसे उपाय अपनाने चाहिए, प्राकृतिक उपाय अपनाने चाहिए जो हमारे आंखों के नीचे जो ब्लैक सर्कल्स हैं उन्हें हटाया जा सके, उन्हें दूर करा जा सके। कुछ ऐसे आसान घरेलू तरीके हैं, उपाय हैं जिससे आप आंखों के नीचे जो ब्लैक सर्कल्स हैं उनको आसानी से दूर कर सकते हैं। तो मैं आपको कुछ टिप्स बताने जा रही हूँ जिससे आप उनका घरेलू चीज़ों का प्रयोग करके, जो आपको घर में हमेशा अवेलेबल होते हैं, उसके लिए आपको अलग से कोई आ, मतलब पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, आसानी से हमारे घर में उपलब्ध हो जाते हैं। उनका प्रयोग करके अपनी आंखों के नीचे जो ब्लैक सर्कल्स हैं उनको दूर कर सकते हैं।
सबसे प्रथम उपाय मैं आपको बताऊंगी, काले घेरे जिनसे आप दूर करते हैं वो हर घर में उपलब्ध होता है, उसका प्रयोग सुबह हमेशा करा जाता है और वो है ठंडा दूध। दूध का इस्तेमाल हर घर में होता है। दूध स्किन के लिए जो होता है बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। ये जो dark circle हटाने के लिए ठंडे दूध का प्रयोग करना चाहिए। उसके लिए आपको क्या करना है, एक बोल लेना है, उसमें आपको थोड़ा सा दूध डालना है और कॉटन बॉल्स लेनी है। कॉटन बॉल्स को आप उसमें डिप करेंगे, उससे क्या होगा, और उसके बाद जो वो जब उसमें दूध मतलब वेट हो जाएगा, रुई का रुई जो है उसे अपने आँखों के काले घेरे को उसे अच्छे से कवर कर देना है और लगभग 20 मिनट तक आपको उस रुई को अपनी आँखों के नीचे रखे रखना है और उसके बाद आपको नॉर्मल पानी से अपनी आँखों को अच्छे से धो देना है। आपको रोज़ाना कहते हैं नियमित सुबह और रात को इस प्रक्रिया को अपनाना है। इससे क्या होगा, जैसे आप इस प्रक्रिया को सुबह और शाम अपनाएंगे, यानी ठंडे दूध को, को रुई में डुबो करके अपनी आंखों के ये साइड में रखेंगे कम से कम 20 मिनट तक, यानी 20 मिनट सुबह 20 मिनट शाम, आपको जल्दी ही असर दिखने लगेगा। जो आपके जो ब्लैक सर्कल्स हैं वो धीरे धीरे समाप्त होने। दूसरी चीज़ है जो हमारे जो ब्लैक सर्कल्स हैं उन्हें आसानी से दूर कर सकती है, वह है गुलाब जल, जो लगभग हर घर में अवेलेबल होता है। लोग अपनी क्या कहते हैं जो स्किन में डस्ट होती है उसे निकालने के लिए गुलाब जल का डेली यूज़ करते हैं। और मेकअप से पहले या कोई भी आप फेशियल या ब्लीच अपने घर पे भी करना चाहते हैं तो आप पहले गुलाब जल से ही कॉटन ले करके क्लीन करते हैं। तो ये घर घर में अवेलेबल होती है। तो आपको क्या करना है, आपको जो आप ठंडा दूध ले रहे हैं उस दूध में उतनी ही क्वांटिटी में इस गुलाब जल को भी मिलाना है। यानी आपने अगर एक भाग दूध लिया तो दूसरा भाग आपको गुलाब जल लेना है। दोनों को अच्छे से मिक्स करना है, वही कॉटन बॉल यूज़ करनी है, उसे उस लिक्विड में डिप करना है और अपनी आंखों के ऊपर यहाँ पर इधर साइड में 20 मिनट के लिए लगा देना है और वही प्रयोग करना है सुबह और शाम 20-20 मिनट। आप एक सप्ताह में ही अनुभव करने लगेंगे कि जो आपके आंखों के नीचे जो dark circles हैं वो धीरे-धीरे हल्के होने शुरू हो जाएंगे। तो ये था मेरा दूसरा उपाय। पहला ठंडा दूध, दूसरा ठंडा दूध और गुलाब जल की इक्वल क्वांटिटी यूज़ करके 20 मिनट सुबह और शाम अपने आंखों के जहाँ पर dark circles हैं वहाँ पर इनको अप्लाई करना है। 20 मिनट्स के लिए रखना है और शांति से बैठ जाना है या लेट जाना है। काले घेरे दूर करने का तीसरा उपाय वही पहले की तरह, बस आपको गुलाब जल यूज़ नहीं करना है, आपको ठंडा दूध लेना है। ठंडे दूध के साथ आपको बादाम का तेल यूज़ करना है। मैंने मेरे पास ये बोतल रखी हुई थी तो मैंने जो बादाम रोगन, बादाम का तेल होता है वो मैंने इसी में शिफ्ट कर दिया। तो आपको क्या करना है, इक्वल क्वांटिटी लेनी है। अगर आप इस मात्रा में ठंडा दूध ले रहे हैं तो आपको उतना ही बादाम का तेल लेना है, दोनों को मिक्स करना है और दो कॉटन बॉल्स लेके इसमें डिप करनी है और आराम से लेट जाना है। और उसके बाद आपको क्या करना है, उन दोनों कॉटन बॉल्स को अपनी आंखों के ऊपर रखना है जहाँ पर आपका ब्लैक सर्कल्स हैं, और उसके बाद 20 मिनट के लिए लगा देना है और आराम से रिलैक्स फील करना है। इसको आप एक सप्ताह तक कीजिए, आपको खुद ही चेंजेस दिखने शुरू हो जाएंगे कि आपकी आंखों के नीचे ब्लैक सर्कल्स धीरे धीरे समाप्त होने लगेंगे। वैसे मेरे अभी ब्लैक सर्कल्स नहीं हैं, लेकिन फिर भी हो ना जाएं तो इस चक्कर में मैं इसका यूज़ करती हूँ, क्योंकि रिलैक्सेशन हर कोई चाहता है, हर कोई चाहता है कि बेदाग सी त्वचा रहे और खूब हम हमेशा जमा से खूबसूरत दिखें। सर्कल्स दूर करने का चौथा उपाय या चौथी टिप्स, आपको कच्चा दूध लेना है और साथ में नींबू लेना है। इसकी कुछ बूंदें आपको दूध में मिक्स कर देनी है। जब दूध फट जाएगा तब आप इसमें थोड़ा सा शहद डालिए और उसके बाद अपने आंखों के चारों ओर या आइज़ की अच्छे से 10 मिनट तक मसाज कीजिए। 10 मिनट तक मसाज करते रहिए, उससे आपको बहुत रिलैक्स भी फील होगा। और उसके बाद इस प्रक्रिया को आप लगभग एक सप्ताह तक लगातार करते रहिए, उससे आपको पता चलेगा कि कितने चेंजेस आ रहे हैं और धीरे-धीरे आपके जो ब्लैक सर्कल्स हैं वो दूर हो जा रहे हैं। तो इसमें क्या यूज़ करना है, ठंडा दूध नहीं, कच्चा दूध, नींबू की कुछ बूंदें, और जब दूध फट जाए तो उसमें शहद मिलाना है और उससे आंखों की अच्छे से मसाज करनी है। जब आप अच्छे से मसाज कर लेंगे तो उसके बाद फिर 10 मिनट के लिए आपको जो मसाज करी है, जो आपका जो लिक्विड आपने तैयार करा उसे ऐसे ही छोड़ दीजिए 10 मिनट के लिए। उसके बाद ठंडे पानी से अपने फेस को अच्छे से धो लीजिए। तो मैंने आपको 4 टिप्स बताई कि कैसे आप अपने जो ब्लैक सर्कल्स हैं उन्हें दूर कर सकते हैं। तो आपको मेरी टिप्स कैसे लगी बताइएगा। इसी तरह मैं स्किन ग्लोइंग के लिए, स्किन प्रॉब्लम को दूर करने के लिए आपको उपाय बताती रहूँगी। तो फिर मिलती हूँ मैं आपसे किसी नेक्स्ट व्लॉग में, व्लॉग में। तब तक के लिए नमस्कार एंड बाय बाय।